नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका teej tyohar aur dharm चैनल में। आज की खास वीडियो को ध्यान से देखिए। मिल गया धन को चुंबक की तरह खींचने वाला पौधा आपकी तकदीर को बदल देगा और आप हो जाओगे दुनिया की सबसे धनवान व्यक्ति। हमारे भारत भूमि को सिद्ध की भूमि बोला जाता है। यहाँ बहुत सारे पेड़ पौधे और आर्षि मुनि महात्मा हुए जिन्होंने तरह तरह के चमत्कार किए। आज के वीडियो में आप देखेंगे इस दिव्य पौधे के बीज को, जिसके अंदर से शिवलिंग निकलता है, उसके अंदर से दिव्य शक्ति आती है। ध्यान से सुनना। यह दिव्य पौधे के बीज शिवलिंग के आकार के होते हैं, जिसको स्वयं भगवान शंकर की देवीय गुण कहा गया है। शिवलिंग नाम के पौधे की बीज में शंकर स्वरूप है। भगवान शंकर के रुद्राक्ष भी जितने पावरफुल कहे जाते हैं, इतना ही ज्यादा पावरफुल यह पौधा है। इसके पीछे बहुत सारे रहस्य छिपे हैं। कैसे शिवलिंग इस पौधे से निकलता है आप सभी को बताएंगे। इस तरह के बीज शिवलिंग के आकार के बीज होती है। अगर आप इसे ध्यान से देखेंगे, आज मैं आपको पावरफुल और चमत्कारी प्रयोग बताऊंगा। इसे जानने के बाद आप आश्चर्य करेंगे। अगर आपके घर के आसपास में भी होता है यह पौधा, लेकिन आप लोगों को पता नहीं। तो दोस्तों, यहां पर आप देखना, यह बीज जो है सफेद कलर के कागज में डाल करके बहुत सारे इसके बीज की फोटो खींचे हुए हैं। आप हमारे वीडियो के माध्यम से इस प्रकार से देख सकते हैं। हमने कोशिश की है इसे दिखाने की, जितना क्लीन आ जाए आप इसे देखें। इसके अद्भुत चमत्कारी फायदे अचरज में डाल देंगे। इसके पौधे जो है बेल के आकार के होते हैं और लता के आकार के होते हैं। यह रेड कलर की होती है। इसके अंदर में शिवलिंग रहता है। इसके बीज जो है इस फल को देखें, यह लाल कलर की होती है, छोटे छोटे सफेद कलर की पेड़ जो होती है, साथ ही चित्रकबरी रंग के। तो इसका प्रयोग जानकार हर कोई हैरान रह जाता है। इस वीडियो को अगर आपने ध्यान से देखा तो आप भी इस पौधे को पाने के लिए तड़पोगे। आप इसे वीडियो खत्म होते ही ढूंढना शुरू कर देंगे। या जो फल है आप गांव में रहते हैं, चाहे बाजार में रहती हूं, आपको मिलने में आसान रहेगा। अगर आप इस पौधे को पहचान पा रहे हैं तो अभी कमेंट बॉक्स में इसका नाम लिख दें और भगवान शिव की नाम का जयकारा जरूर लगाए। व्यक्ति इस पौधे के माध्यम से गरीबी को दूर करके दरिद्रता को घर से बाहर कर देता है। शिवलिंगी बीज के आकार का यह पौधा बहुत ही अद्भुत है। सोमवार को प्रातःकाल ध्यान से सुनना या बीज लाए तो सफेद कलर के कपड़े में रखकर बीज निकाल करके सफेद कपड़े में रखकर शिवलिंग के पास जाकर शिवलिंग से टच कर एक माला शिव के किसी भी मंत्र के साथों में 108, 21, 11 जितनी मन मर्जी हो उतनी बार करके बारी बारी से ताबीज बना दे और इसको पहन ले। और इसके फायदे को जानकर आप ग्रहों के कुप्रभाव को शांत करेंगे। जो भी ग्रह आपके विपरीत चल रहा है या आपको बर्बाद करने के लिए आया है, ऐसे व्यक्तियों को यह बहुत फायदा देगा, जीवन की बर्बादी को बिल्कुल रोक देगा। इसके बीज को ताबीज में डालकर जो व्यक्ति पहना है उससे पहले इसे सिद्ध करना होता है। सिद्ध करने का तरीका भी बता दूंगा, पहले वीडियो ध्यान से देखें। सफल होने में व्यक्ति को मुश्किलों का सामना करना पड़ता है और शिवलिंग बीज रूपी पौधा ताबीज में डालकर पहनने से यह मुश्किल दूर होती है। दसों दिशाएं आपके अनुरूप होती हैं और स्थायी रूप से मां लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। बहुत से लोग बोलते हैं कि उनके घर में पैसा आता तो है लेकिन टिक नहीं पाता। इस प्रकार से आप मां लक्ष्मी और धन के देवता कुबेर की कृपा को इस पौधे की सहायता से प्राप्त कर सकते हैं। अत्यधिक खर्च नहीं होगा दोस्तों, घर में खर्च पर कंट्रोल कर देगा, घर में नौकर चाकर रखने पर मजबूर करेगा। शुभ फल देने वाला कोई पौधा कही गई है तो वह शिवलिंग रूपी बीज की आकृति वाला यह पौधा है, लेकिन आप इसे नजरअंदाज करके खुद बर्बाद हो रही है और अपना नुकसान कर रही है। यह साधारण सा बीज नहीं, स्वयं शंकर का वरदान है। ऐसी पौधे जो व्यक्ति सिद्ध करता है उसकी गरीबी का नाश होता है। शिव परिवार के दर्शन इस पौधे को प्रयोग करने से होती है। कभी न कभी आपको दर्शन स्वप्न के माध्यम से शिवलिंग के आवश्यक हुए होंगे। इसके पहनने के बाद व्यक्ति अपने घर की गरीबी को दूर कर सकता है। स्थायी रूप से मां लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। यह लोगों के घर में पैसा नहीं आता, ऐसा आता है परंतु टिकता नहीं है, तो हम इस प्रकार से मां लक्ष्मी को घर में रोक कर रख सकते हैं। इस एकमात्र बीज की शक्ति से आप अपनी सभी मनोकामनाएं पूर्ण कर सकते हैं और बाबा भोलेनाथ की कृपा से गरीबी को दूर करके दुख तकलीफ कष्ट हमेशा के लिए दूर हो जाएंगे। बस ध्यान से सुने, इसको पहनने मात्र से अशुभ ग्रहों का प्रभाव खत्म होता है औरता है स्थायी रूप से मां लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। यह लोगों के घर में पैसा नहीं आता, ऐसा आता है परंतु टिकता नहीं है, तो हम इस प्रकार से मां लक्ष्मी को घर में रोक कर रख सकते हैं। इस एकमात्र बीज की शक्ति से आप अपनी सभी मनोकामनाएं पूर्ण कर सकते हैं और बाबा भोलेनाथ की कृपा से गरीबी को दूर करके दुख तकलीफ कष्ट हमेशा के लिए दूर हो जाएंगे। बस ध्यान से सुने, इसको पहनने मात्र से अशुभ ग्रहों का प्रभाव खत्म होता है और साथ साथ भगवान शिव का आशीर्वाद प्राप्त होता है। यह बातें सत्य है। इसे पहनने के बाद व्यक्ति जो शब्द बोल देता देता है वह पूर्ण होने लगता है। आप बाक सिद्ध को प्राप्त कर सकते हैं। धीरे धीरे आपके शब्द सिद्ध हो जाएंगे और आप जो बोलेंगे वह पूर्ण हो जाएगा। आपकी इच्छा पूर्ण होने से कोई नहीं रोक सकता। अनिद्रा जैसी समस्या से जो व्यक्ति परेशान है या व्यक्ति के जीवन में सर्प दोष लगा हुआ है।
कल सर्प को पितृ दोष हो, जो भी दोष है इसके धारण करने मात्र से शरीर में दिव्य ऊर्जा आती है और व्यक्ति पाप रहित हो जाता है। अज्ञात शक्तियों की प्राप्ति होती है और पता भी नहीं चलेगा शरीर में अज्ञात शक्ति कहां से आई। दुश्मन भी आपके मित्र बन जाएंगे, शरीर का आकर्षण बढ़ने लगेगा। और इसका गजब का फायदा यह है, इसके पहनने से पांच की संख्या में अगर आप इस बीज को धारण करते हैं तो भगवान शिव की एक माला का जाप साथ में करना है और एक अगरबत्ती का धुआं ताबीज को दिखाएं। शिव के 108 बार मंत्रों का जाप करें और उसी के बाद इस ताबीज को काले रंग की रस्सी में बांधकर या धागे में बांधकर आप सोमवार के दिन प्रातःकाल शिवलिंग पर पांच बार टच करके अपनी मनोकामना बोल करके धारण करें। आपको बहुत ही ज्यादा आश्चर्यजनक लाभ प्राप्त होंगे। यह पौधे की पहचान करने के लिए ग्रामीण इलाकों में अगर रहते हैं आसानी से यह पौधा मिलेगा। जिस तरीके से मैंने बताया कि इस इस तरीके से सिद्ध करना, इस तरीके को अपनाकर सिद्ध करके इसे सोमवार के दिन धारण करना है, दिन भी बता दिया है और आपको सिद्ध करने का तरीका भी। अब आप इसका कितना लाभ लेते हैं ये आपके ऊपर है, जितना लाभ चाहिए तो इतना ही जल्दी आप यह प्रयोग करें। धन दौलत से आपकी तिजोरी भर जाएगी और आपके जीवन में खुशियां आएंगी। इस जानकारी को अपनी तक सीमित रखने का प्रयास कभी ना करें और आप जन कल्याण हेतु इस वीडियो को आगे शेयर करें। और आप इस वीडियो को अपने लिए अमृत जैसा पाना चाहते हैं तो इस उपाय को जरूर से प्रयोग करके इसका फायदा ले, जिंदगी को बर्बाद होने से बचा ले और पुण्य के भागी बने। वीडियो को जितना हो शेयर करें ताकि अन्य लोगों का भला हो। और teej tyohar aur dharm चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक शेयर जरूर से करें। और आपके जीवन में कुछ अन्य नया करना चाहते हैं तो हमारे इस परिवार के साथ बनी रहिए और आने वाले अगले अपकमिंग वीडियो को देखते रहिए। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।